Hey guys, namashkar, welcome back to Kajal's Kitchen आज हम बनाने जा रहे हैं पालक पनीर पनाने में बहुत ही असान हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है खारने में कितना टेस्टी लग रहे हैं बनाना भी इसे उतना ही असान है और अगर इस तरह से पालक पनीर बनाएंगे न चाटते रहेंगे इतनी टेस्टी सब्जी बनती है और में बात किया इसमें आपको ज्यादा मिहनत करने की भी जूरत नहीं है डिरेक्ट आप इसे बना सकते हैं तो इसके लिए आप पानी लेना है चाल कप पानी लिया है उसमें नमक डाल देंगे अच्छे से जो है गरम होने पानी थोड़ा सा गरम गया है अभी हम इसमें डाल देंगे पालक आप देख रहे है मैने नहीं पालक के पत्ते एड़क आकार कर नहीं इसमें डाली है तो आपने क्या करना है मोटकी जो डंठल होती है इसे stems को निकाल देना है और इसे हमें पालक के पते ले लेने हैं साफ साफ पते हम ले लेंगे अच्छे से दो से तीन बार दोकर हमने यहां पर गरम पानी में पालक को डाल देना है अभी हमने क्या करना है इसे बॉइल करना है और इसे बॉइल जो करना है हमने सीरफ और सीरफ पालक हमारी ready हो जाएगी और पालक जो है हरी हरी बनेगी हमने इसे जब बहुत ज्यादा नहीं पकाना है इस बात का ध्यान रखना है तीन से चार मिनट हमारे हो चुके हैं अब भी हम पालक को निकाल लेंगे इस रसी छलनी से और हमने इसे डाल देना है ठंडे पानी में चिल का color दिखा दिए देखो किस तरह से कितना हरा हरा है ना बिल्कुल भी color इसका जो है नहीं गया है अपि हम इसे strain कर देंगे चान लेंगे और extra पानी हमने यहाँ पे इसे निकाल लेना है अभी हम इसका करते हैं तड़का त्यार पानी को हम निकलने देंगे तड़का ready कर लेना इतनी दिर में हमने एक पैन लेना है पैन में हम एड़क करेंगे देसी गी मैंने यह पे देसी गी लिया है आप चाहिए तो सरसो का तेल लिफाइन डॉil ले सकते हैं इसमें हम डाल देंगे सूखी लाल मिश ऑप्शनल है टोटली ऑप्शनल अगर है तो डाल लेना यह तो अच्छे से इसे mix करेंगे और यह देखो इसे जो है पकने भी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा बस हमने इसको जो ना हलका सा पिंग कलर का हो जाएगा तब तक पकाना है अभी हम इसमें डाल देंगे टमाटर एक बड़ा टमाटर लिया है पारिक बारिक शॉप करके हम इसमें टाल देंगे इसे जो हमने दो से तीन मिंट तक अच्छे से पकाना है तब तक हम यहाँ पे क्या करते है पालक का पानी निकल गया होगा तो हमने यहाँ पे पालक को क्या कर लेना है इसे जो है हम पीस लेंगे तो हमने यहाँ पे इसे बिल्कुल इसकी प्यूरी नहीं बनान को यह देखो पालक कितनी हरी-री लग रही है न आपने बनाई यह इस तरह से सबजी बहुती टेस्टी बनती है और बहुती सुन्दर सा कलर आता है सबजी को कुछ इस तरह से हमने रेडी कर लेनी है थड़का भी हमारे रेडी हो गया है अभी हम इसमें डालेंगे मसाली तो मैंने यहाँ पे लिया है लाल मिश पाउडर 1 टी स्पून इसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे धनिया पाउडर यह भी 1 टी स्पून लिया है इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे नमक मैंने यहाँ पे जो हाफ टी स्पून लिया है आप अपने टेस्ट के कोडिंग कम या जादा कर सकते हैं इसमें डाल लेना है और कोई मेंने मसाले इसमें अपर कर सकते हैं आप चाहें तो इसमें गरम मसाला या फीर कीचेम की मसाला एड़ कर सकती हैं एनकावटे günद successful रसंठी तरुद्द व्हेम करेठ करके अगर आपका पनीर जो है काटते की होता है यापिर की सीउट से on- hè इस से कवर करके एक विनित तक पकानाके विए लाँ है singlesा आपका या इस तरह से हिलाया लेकिन बिल्कुल भी पनीर नहीं टूटा है इसे हमें कवर करके एक मिनित तक पकाना है पनीर वाले मिक्षर को मसाले को यह देखो पनीर की सबजी रेडी होगे सबसे पहले तो यह देखो कितनी टेस्टी लग रही है लेकिन हम यहाँ पे पालक पनीर बना पनीर की सबजी नहीं बना रहे हैं तो आप जो है एक पंच दो काज कर सकते हैं आप चाहे तो जिसको पनीर की सबजी खाने है पनीर की दे सकते हैं जिसको पालक पनीर खाना है वो दे सकते हैं तो हमने इसके बार इसमें डाल देंगे पालक वाला मिक्षर इसमें डाल देना अच्छी से इसे mix कर लेंगे कितनी सुन्दर लग रही है न सब्जी बहुत ही tasty बनती है और अगर आपने इस तरह से नहीं try की है तो जुरू try की है तो well and good अगर नहीं try की है तो इस तरह से जुरू try करना बहुत ही tasty बनती है पालक डाल कर हमने mix करके इसे cover कर देना है और cover करके हमने जो इसे एक से दो मिन तक अच्छे से पका लेना है और यह लो हमारी जो सब्जी है बनकर बिल्कुल त्यार हो गई है देखो कितनी tasty लग रही है न खाने में बनाने में भी उतनी असान है तो आप यह recipe शुरू करें शियर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें thank you for watching thank you